प्रतापगढ़ रोडवेज बस व ट्रेलर की भिड़ंत, एक की मौत। प्रतापगढ़ से बांसवाड़ा जा रही बस 25 से ज़्यादा लोग हुए घायल। प्रतापगढ़ बांसवाड़ा रोड पर गुरुवार दोपहर तीन बजे के करीब सड़क हादसा हो गया। बांसवाड़ा जा रही रोडवेज बस की ट्रेलर के साथ भिड़ंत हो गई। हादसे में बस में सवार करीब 25 लोग घायल हुए हैं, जबकि एक सवारी की मौत हो गई है। आमली घाटी के पास हुआ हादसा। दरअसल प्रतापगढ़ से बांसवाड़ा जा रही रोडवेज बस की आमली घाटी के पास एक ट्रेलर से भिड़ंत हो गई। सड़क हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई। हादसे के बाद जिला अस्पताल में कोहराम मच गया। 108 एंबुलेंस के चालक भोपाल सिंह और एएमटी अनिल चौधरी ने बताया कि हम प्रतापगढ़ अस्पताल में एक पेशेंट को छोड़कर वापस पीपलखूंट आ रहे थे। इस दौरान रास्ते से हमें सड़क हादसे की खबर लगी तो हम तुरंत मौके पर पहुँचे। उन्होंने बताया कि घटना से ज़्यादा गंभीर घायलों को प्रतापगढ़ जिला अस्पताल लाकर भर्ती कराया गया, जिसमें जिसमें से उपचार के दौरान एक ने दम तोड़ दिया, जबकि पाँच से ज़्यादा लोग गंभीर घायल 25 से ज़्यादा लोग ज़्यादा गंभीर घायल हुए हैं। सभी घायलों को प्रतापगढ़ जिला अस्पताल में इलाज जारी है। सूचना के बाद जिला प्रशासन के प्रशासन के कलेक्टर इंद्रजीत यादव, एसडीएम राजेश नायक मौके पर पहुंचकर घायलों की जानकारी ली। मौसी की शादी में प्रतापगढ़ आया था मृतक। हादसे में घायल हुए भंवर सिंह चालीस पुत्र कालू सिंह निवासी सेमलापुर की जिला अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई। अस्पताल पहुँचे परिजनों ने बताया कि भंवर मौसी की शादी में प्रतापगढ़ आया हुआ था। भंवर बांसवाड़ा में सेल्टेक्स फैक्ट्री में मजदूरी के काम का करता था। मृतक के परिजनों ने बताया कि हमने भंवर सिंह को कहा था कि आज यहीं रुक जा, लेकिन उसने कहा कि काम है तो जाना पड़ेगा। हादसे में घायल यात्री में से एक यात्री जयपुर का निवासी था, बाकी यात्री प्रतापगढ़ और बांसवाड़ा के निवासी थे। इस हादसे में दो महिला को गंभीर चोटें आई हैं, जिसका इलाज प्रतापगढ़ जिला चिकित्सालय में जारी है। वहीं 20 से ज़्यादा लोगों को मामूली चोट आई, जिनके पास पीपलखूंट स्वास्थ्य केंद्र ले जाकर उनका उपचार जारी किया गया।